नमस्कार दोस्तों, यह है Redmi 4A।
ये पूरा वाटर डैमेज मोबाइल है और इसमें ये देखिए टच का प्रॉब्लम हो गया, इसमें टच नहीं चल रहा है। तो दोस्तों आज हम लोग इसे स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और ठीक करेंगे कि एक वाटर डैमेज मोबाइल में अगर कोई भी टच का प्रॉब्लम आए तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो वो सब चीज़ें हम लोग बहुत ही आसानी से आज समझने वाले हैं। तो आप लोग देख सकते हैं टच बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो चलिए आज हम लोग देखेंगे कि एक टच प्रॉब्लम जो कि वाटर डैमेज की वजह से आया है उसे हम लोग कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले तो हम बैक पैनल को ओपन कर लेंगे। देखिए कैसे आसानी से बैक पैनल हमारा जो है वो ओपन हो जाएगा। तो आप बैक पैनल को हटाने के बाद यहाँ पे जो सभी स्क्रूप लगे हैं हम उनको खोल लेंगे। तो दोस्तों स्क्रूप को खोलने के बाद ये जो पीछे एक प्लेट लगा हुआ है प्लास्टिक का, उसे भी हम लोग आसानी से हटा लेंगे। और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अंदर हमारा जो टच का प्रॉब्लम है वो कहाँ से है। तो आप लोग क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो वाटर प्रूफिंग का स्टिकर है वो रेड हो गया है, मतलब मतलब पानी यहीं पे गया हुआ है टच बेल्ट और हेडफोन जैक के पास। तो आप लोग को मैं एक बार फिर से दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए टच बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम अगर आप लोगों के पास भी आए, कोई भी मोबाइल हो, अगर पानी गया है और सब कुछ चालू है, टच नहीं काम कर रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको अभी अलग करेंगे आराम से ट्वीजर्स के माध्यम से। इस बेल्ट को, जो टच का बेल्ट है उसे हम लोग रिमूव करेंगे और फिर देखेंगे कि जो हमारा टच का प्रॉब्लम है वो टच ब्रेक होने की वजह से, जो टच का बेल्ट है वो टूटने की वजह से हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो दो प्रोड हैं, फर्स्ट और सेकंड वाले, उन दोनों पे किसी ने काम किया हुआ है, लेकिन ये टच का जो प्रॉब्लम है शायद वो सॉल्व नहीं हुआ था, तो इसके लिए ये मेरे पास आया था। अगर ये जम्पर लगाने से काम हो गया दोस्तों तब तो ठीक है, नहीं अन्यथा टच को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो स्ट्रिप है वो ब्रेक हो चुकी है। तो हम इसे एक बार ट्राई करेंगे सबसे पहले जम्पर करके कि हमारा जो
जो टच है वो काम किया कि नहीं।
रहा है कि नहीं। तो अगर काम करेगा तो ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक बार मल्टीमीटर लेकर के जो हमारा टच का पिन है वहाँ पे जो छः पिनें हैं उन पे हम रीडिंग लेंगे। तो बीप बजर की मोड में करके मल्टीमीटर को हम लोग चेक करेंगे साइड बाय साइड छः पिन के ऊपर। तो सबसे पहले हम रेड प्रोड को ग्राउंड कर लेंगे और सबसे पहले फर्स्ट वाले पिन को हम लोग चेक करेंगे जहाँ पे हमारा स्ट्रिप ब्रेक हो गया है। तो ये देखिए यहाँ पे चार सौ उनतालीस, मतलब ये सीधा हमारे बी बैट की लाइन से आ रही है, तो बैटरी का करंट यहाँ पे आता है, इसी वजह से जो स्ट्रिप है वो ब्रेक हो गया है। तो दोस्तों साइड बाय साइड सभी चेक कर लेना है। इसमें जो सबसे लास्ट वाला है एक ग्राउंड होता है और बाकी आपको सभी पे कुछ ना कुछ रीडिंग देखने को मिल जाएगा।
रीडिंग को चेक करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ जो ये बेल्ट है जहाँ पे ब्रेक हो गया है, तो आप लोग एक बार देख लीजिए। तो इसे हम लोग क्या करेंगे, पेंसिल आयरन के माध्यम से इसे एक बार हम लोग शॉर्ट करा कर चेक करेंगे, हो सकता है हमारा टच वर्क करने लग जाए। तो आप लोग देख सकते हैं बीच में से कैसे कट गया है। तो इसे हम लोग शॉर्ट कराएंगे और बहुत ही पतला सोल्डर आयरन आप इस्तेमाल करिए इसे ठीक करने के लिए, हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। पहले भी मैंने वीडियो बना रखा है मेरे चैनल पे, तो उसे भी आप देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं एक बार ऐसे ही शॉर्ट कराने की पूरी कोशिश करता हूँ। तो अगर ये शॉर्ट हो जाएगा तो चेक करेंगे क्लीन करके कि हमारा जो टच है वो चल रहा है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने लगा दिया है जम्फर और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने जो जम्फर किया हुआ है, शॉर्ट किया हुआ है, उसे आप देख सकते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, टच को बैठाएंगे और फिर उसके बाद हम एक बार ऑन करके चेक करेंगे मोबाइल को कि हमारा जो टच है वो चल रहा है कि नहीं। तो दोस्तों देखते हैं, तो बहुत ही आसानी से करिए। तो अभी हम मोबाइल को पावर ऑन करते हैं और देख लेते हैं कि हमारा जो टच है वो चलता है कि नहीं। तो मोबाइल हमारा जो पावर ऑन हो रहा है तो इसे ऑन होने देते हैं और देखते रहिए दोस्तों। तो ये देखिए ऑन हो चुका है हमारा जो पूरा मोबाइल है और ये टच देखिए दोस्तों काम कर रहा है। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। और दोस्तों ये सब प्रॉब्लम बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, अगर ये नहीं सही होता तो यहाँ पे आपको टच चेंज करना पड़ता, लेकिन ऐसे ही हो गया तो टच चेंज करने की क्या ज़रूरत है। और ओरिजिनल टच ओरिजिनल टच ही रहेगा, अच्छे से चल रहा है सब चीज़, चेक कर दे रहा हूँ मैं आप लोगों के सामने। तो आप लोग बिल्कुल भी वाटर डैमेज मोबाइल को लेकर के परेशान ना हो, कुछ इस प्रकार से आप भी रिपेयर।